आज हम बात करेंगे किसी का सिक्स्थ हाउस लॉर्ड अगर फ़र्स्ट हाउस में यानी सिक्स्थ लॉर्ड लगन में स्थित है तो इसके क्या परिणाम हो सकते हैं। किसी भी जातक का सिक्स्थ लॉर्ड अगर फ़र्स्ट हाउस में है तो इसका मतलब है कि उस जातक के जीवन में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आना, संघर्षों का आना, कंपटीशन का आना, हेल्थ इश्यूज़ का आना, उसके जीवन में ज़्यादातर किसी से विवाद वगैरह होते रहना, लड़ाई झगड़े होते रहना और कुछ हेल्थ इश्यूज़ इस प्रकार के जो कभी-कभी पता नहीं लगते अचानक से और बाद में वो डायग्नोस होते हैं। इसके अलावा देखा जाए तो ये जो प्लेसमेंट है वो कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा हार्ड वर्कर बनाती है, अपने करियर को लेकर ज़्यादा चिंता करने वाला बनाती है और आप ज़्यादातर मामलों में कई ऐसे काम में फंस जाते हैं या ऐसी स्थिति में होते हैं जब आप बहुत ज़्यादा परेशानी में होते हैं अक्सर जीवन में ज़्यादातर समय में। तो सिक्स्थ लॉर्ड का फ़र्स्ट हाउस में बैठने का मतलब है कि सिक्स्थ हाउस जो है, सिक्स्थ हाउस की चीज़ें ऑलरेडी आपके अंदर हैं। तो ऐसा जातक बहुत अच्छा फाइटर हो सकता है, उसके लिए लड़ाई झगड़े करना, इस प्रकार के विवाद कुछ या कोर्ट केसेस वगैरह, लोन वगैरह, ये सब उसकी ज़िंदगी में एक आम बात हो जाती है। अब यहाँ पर प्लेनेट का रोल बहुत अहम है। अगर सिक्स्थ लॉर्ड आपका क्रूर ग्रह है तो आपके जीवन में ये सब कुछ होते हुए भी आपको ये बिल्कुल सामान्य लगेगा। अगर आपका सिक्स्थ लॉर्ड एक क्रूर ग्रह नहीं है, बहुत ही सौम्य ग्रह है, तो आपको इसमें काफ़ी परेशानी होगी। तो आपने बहुत सारे ऐसे जातकों को देखा होगा जो बहुत कठिन परिस्थितियों में अपना जीवन गुजारते, जो बहुत ज़्यादा कठिन परिस्थितियों में अपने जीवन यापन को आगे बढ़ा रहे, अपने जीवन को वो बिता रहे। तो ऐसे जातकों के हो सकता है कि सिक्स्थ लॉर्ड है वो फ़र्स्ट हाउस में बैठा हुआ हो। इसके अलावा अक्सर अगर आप बीमार पड़ते रहते हैं, अक्सर अगर आप उधार लेते हैं, लोन वगैरह लेते रहते हैं जीवन में, पैसे की बहुत ज़्यादा कमी आपके जीवन में है, तो ऐसा हो सकता है कि सिक्स्थ लॉर्ड आपका फ़र्स्ट हाउस में बैठा हुआ होगा। इसके अलावा आपकी इम्यूनिटी पावर काफ़ी कमज़ोर हो सकती है। इस प्रकार के जातकों को उन खाद्य पदार्थों की तरफ ज़्यादा ध्यान देना चाहिए जो सेहत के लिए काफ़ी अच्छे साबित हो सकते हैं। सिक्स्थ लॉर्ड का फ़र्स्ट हाउस में बैठना जातक हो सकता है कि जहां उसका घर है वो कहीं आसपास ही अपना कोई काम करेगा, बहुत ज़्यादा दूर वो नहीं जाए, ऐसा हो सकता है। इसके अलावा आपके जीवन में शत्रुओं की संख्या बहुत ज़्यादा हो सकती है। अक्सर आप जहां भी जाएंगे, जहां भी आप काम करेंगे, वहां पर आपके शत्रु होंगे बहुत सारे लोग। तो ऐसे केस में जातक के जीवन में ये सारी चीज़ें जो छठा भाव दर्शाता है कुंडली का, वो सारी चीज़ें आपके जीवन में ऑटोमेटिक आती ही आती हैं। अब अगर क्रूर ग्रह है, अगर सिक्स्थ लॉर्ड, तो ऐसे में आप बहुत अच्छे से इन सब स्थितियों से निकल सकते हैं।
अब आपका सिक्स लॉर्ड कोई ऐसा ग्रह ही होगा जो आपके लग्नेश का मित्र तो नहीं होगा, बहुत हद तक ये है कि वो लग्नेश का मित्र नहीं होगा। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि आपका जो सिक्स लॉर्ड है वो अपने ही घर का स्वामी हो सकता है, सिक्स्थ हाउस उसका खुद का ही हो सकता है और लगन भी उसका खुद का ही हो सकता है, जैसे कि वृषभ लगन। तो ऐसे में कहीं ना कहीं आपको सिक्स्थ हाउस के प्रभाव ज़रूर देखने को मिलेंगे, लेकिन उतने ज़्यादा देखने को नहीं मिलेंगे। और अगर आपके लाइफ में सबसे ज़्यादा सिक्स्थ हाउस से रिलेटेड एक्टिविटीज़ होती हैं, सिक्स्थ हाउस से रिलेटेड आपके जीवन में इस तरह के काम होते हैं, तो भी आप उनको बहुत अच्छे से मेंटेन कर लेंगे, बहुत अच्छे से मैनेज कर लेंगे, बहुत अच्छे से आप उनको संभाल लेंगे। इसी तरह से सिक्स्थ लॉर्ड अगर फ़र्स्ट हाउस में है तो ऐसे जातकों को अपने ऑफिस में काफ़ी लंबा समय बिताना पड़ सकता है। कभी-कभी इन जातकों को बहुत ज़्यादा कंपटीशन फाइट करने के बाद सफलता मिलती है। जीवन में बहुत ज़्यादा हार्डवर्क इनके रहता है, बहुत लंबे लंबे समय तक इनके कभी-कभी काम बनते नहीं हैं। तो सिक्स्थ लॉर्ड का जो प्रभाव है काफ़ी गहरा होता है अगर आपके लगन में ही सिक्स्थ लॉर्ड बैठा हुआ हो। साथ ही अब सिक्स्थ लॉर्ड की जो स्थिति है अगर लगन में बनेगी तो वो सप्तम भाव को भी देखेगा, तो इस वजह से कहीं ना कहीं वो आपके बिजनेस को प्रभावित करेगा, आपकी मैरिड लाइफ को प्रभावित करेगा, वो आपके दृष्टिकोण को प्रभावित करेगा, जीवन के प्रति आपके नज़रिए को वो बदलेगा। तो ओवरऑल आपका जो पूरा लाइफ है, आपका जो पूरा Horoscope है, उसके ऊपर इसका प्रभाव अवश्य पड़ता है। साथ ही आप अपने जो भी सामने लोग आते हैं, जो भी आपके जस्ट सामने आते हैं, जस्ट आपके ऑपोजिट जो लोग होते हैं, उनके साथ आप कैसा बिहेव करते हैं, आप अपने जीवन साथी के साथ कैसा बिहेव करते हैं, आपका जीवन साथी किस तरह से आपके साथ बिहेव करता है, ये सब इनके ऊपर जो है इस प्लेसमेंट का प्रभाव पूरा पूरा पड़ता है। इसके अलावा जीवन में कुछ लोग ऐसे आपने देखे होंगे जिनको बहुत क्विकली सक्सेस मिल जाती है, जिनको बहुत ज़्यादा हार्डवर्क नहीं करना पड़ता, लेकिन आप उन लोगों में से नहीं होंगे। आपको हमेशा एक फाइटिंग स्थिति देखने को मिलेगी आप कोई भी काम करेंगे तो। तो इस प्रकार के जातक अगर वो ग्रह अगर क्रूर है तो निश्चित ही वो फाइटर हो सकते हैं, बहुत अच्छे हो सकते हैं। अब अगर सिक्स्थ लॉर्ड लगन में ही बैठा है तो इसका प्रभाव आपके प्रोफेशन पे जरूर पड़ेगा, क्योंकि सिक्स्थ हाउस है वो आपका वर्क प्लेस है। ऐसे में आप हो सकता है कि कोई मेडिकल के फील्ड में हो, आप हो सकता है कि कोई कानूनी कोई विवाद वगैरह, मतलब आप न्यायालय वगैरह इस प्रकार के किसी काम में हो, आप किसी को कोई सलाह देने के मामले में आप कहीं कुछ काम कर रहे हो। इसके अलावा डेली लाइफ में आप किसी के कोई वैल्यू ऐड करने वाले काम, जिसमें हम किसी को कुछ परामर्श देते हैं और किसी को अपनी लाइफ से स्ट्रेस कैसे भगाना है, कोई रोग है, कोई छोटी-मोटी बीमारी है उसको कैसे दूर करना है, जीवन में सबसे ज़्यादा शांति कैसे लाएं, जीवन में शांति कैसे महसूस करें, और इस प्रकार के कुछ टॉपिक्स जिनके ऊपर आप लोगों को सलाह देते हैं या लोगों को गाइड करते हैं, तो इस प्रकार के क्षेत्र में आप काम करने वाले हो सकते हैं।
इसके अलावा कभी-कभी आप बहुत कठिन परिस्थितियों से गुजरकर जॉब हासिल करते हैं और जहाँ पर आप जॉब हासिल करते हैं वो वर्क प्लेस आपका ऐसा हो सकता है जहाँ आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही हो अपने काम के लिए। तो सिक्स लॉर्ड जब भी लगन में होगा, इसका पूरा पूरा प्रभाव आपके लगन पर तो पड़ेगा ही पड़ेगा, आपके सप्तम भाव पर भी पड़ेगा और अगर प्लेनेट ऐसा है कि वो किसी और भाव को भी देख रहा है तो उन भावों पर भी जरूर प्रभाव पड़ेगा। ऐसे में जातकों को ये देखा गया कभी-कभी वो बहुत ज़्यादा कर्ज में दबे हुए होते हैं अपने जीवन में, लेकिन कभी-कभी इस प्रकार के जातक बहुत जल्दी कर्ज से निकल भी जाते हैं, पर उनके जीवन में परेशानियां कभी ख़त्म नहीं होती हैं। तो कुछ इस प्रकार का प्रभाव पड़ेगा जब भी आपका सिक्स्थ लॉर्ड फ़र्स्ट हाउस में स्थित होगा।